हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने इस YouTube channel Brijesh Kumar tech पर। तो साथियों, AKTU ने रिजल्ट जारी कर दिया अभी कुछ ही मिनट पहले। कई सारे रिजल्ट जारी कर दिए गए हैं, तो मैं आपको आगे बताने वाला हूं कि यहां पर कौन से कोर्स के कौन से सेमेस्टर का रिजल्ट जारी हुआ है। एक साथ कई रिजल्ट जारी कर दिया है AKTU ने, तो बड़ी खुशखबरी है काफ़ी सारे छात्रों के लिए। साथ ही साथ में चैलेंज इवैल्यूएशन को लेकर भी ऑफिशियल अपडेट जारी कर दिया गया है। क्या कुछ अपडेट है स्टेज टू को लेकर या स्टेज वन को लेकर, तो आगे हम देखने वाले हैं। बाकी चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि AKTU के रिगार्डिंग हर इंपॉर्टेंट अपडेट तुरंत इस चैनल के माध्यम से दी जाती है। अगर आपका कोई भी डाउट, कोई भी कन्फ्यूजन, कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। हमारा टेलीग्राम चैनल भी आप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर भी जो पीडीएफ फॉर्म में अपडेट होती है प्रोवाइड करा दी जाती है। इसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए साथियों, देख लेते हैं सर्कुलर में क्या कुछ बताया गया है, कौन सा रिजल्ट जारी किया गया है और चैलेंज इवैल्यूएशन को लेकर क्या कुछ अपडेट है। तो चैलेंज इवैल्यूएशन को लेकर अपडेट यहाँ पर यह निकल कर सामने आई है। आपको यहाँ पर एक जुलाई लिखा हुआ है, लेकिन ये आपको आज यानी कि दो जुलाई को जारी किया गया है, अभी कुछ ही मिनट पहले, और मैं तुरंत आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सत्र 2023-24 के विषम सेमेस्टर के प्रथम चरण में प्रतिभाग करने वाले छात्र छात्राओं के चैलेंज मूल्यांकन के संबंध में, ठीक है, तो विश्वविद्यालय में से संबंध संस्थानों में अध्ययन छात्र छात्राओं को सूचित कराना है कि विषम सेमेस्टर 2023-24 की परीक्षा जो दिनांक आपकी यानी कि जो परीक्षा भी कराई गई थी जनवरी फरवरी के महीने में, तो उसमें जो भी छात्र छात्राओं को अपने मार्क्स से असंतुष्ट हैं, अगर वो इच्छुक हैं मूल्यांकन कराने के लिए, तो इसके लिए यहाँ पर डेट बताई गई है कि 1 जुलाई 2024 से लेकर 15 जुलाई 2024 तक आप जो है अप्लाई कर सकते हैं स्टेज टू के लिए, ठीक है। स्टेज वन का आप सभी का रिजल्ट आना स्टार्ट हो चुका है। मैंने टेलीग्राम पर भी आपको अपडेट दे दिया था, अगर आप पुराने व्यूअर हैं तो आपको पता होगा, ठीक है। तो अगर आपने अप्लाई किया था तो आप स्टेज वन का रिजल्ट जाकर चेकआउट कर सकते हैं और स्टेज टू के लिए यहाँ पर सर्कुलर जारी कर दिया गया है। अगर आप अप्लाई करते हैं तो दो टीचरों के द्वारा यहाँ पर जो है इस चीज़ को चेक किया जाएगा कि कितना मार्क्स क्या कुछ बढ़ रहा है, घट रहा है, क्या कुछ है। दूसरा, अगर आपको बीस परसेंट से ज़्यादा, दूसरा यह औसत अंतिम रूप से स्वीकार होगा, यानी कि उसको आप जब वहाँ पर वेरीफाई किया जाएगा तो वो आपका लास्ट मार्क्स माना जाएगा, उसमें कोई प्रकार के यहाँ पर फेरबदल नहीं किया जाएगा। नीचे आप देख सकते हैं कि अगर 20% से ज़्यादा का उसमें जो है अंतर आता है तो पच्चीस सौ रुपये जो आपके द्वारा दिए जाएंगे उसमें से हज़ार रुपये आपके काट लिए जाएंगे और पंद्रह सौ रुपये आपके अकाउंट में वापस कर दिए जाएंगे, जो बैंक अकाउंट की डिटेल आप देंगे, ठीक है। तो इसलिए बैंक अकाउंट की डिटेल आप जो है करेक्ट दीजिएगा ताकि जो भी अमाउंट रिफंड किया जाए वो आपके बैंक अकाउंट में ही जा करके डिपॉजिट हो, ठीक है, क्रेडिट हो। तो चलिए साथियों, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं रिजल्ट को लेकर। रिजल्ट को लेकर यहाँ पर ये अपडेट निकल कर सामने आ रही है कि यहाँ पर कई सारे छात्रों के रिजल्ट जारी कर दिए गए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक जुलाई यहाँ पर भी लिखा हुआ है, लेकिन ये दो जुलाई को जारी किया गया है, अभी कुछ ही मिनट पहले एक साथ में सारे सर्कुलर जारी किए गए हैं। सत्र 2023-24 के विषम सेमेस्टर परीक्षा के एमबीए इंटीग्रेटेड और एम फॉर्म पाठ्यक्रम के प्रथम वर्ष के फर्स्ट सेमेस्टर के रेगुलर छात्र छात्राओं के परीक्षा परिणाम घोषित किए जाने के संबंध में, यानी कि जो भी छात्र एमबीए इंटीग्रेटेड के फर्स्ट सेमेस्टर के हैं उनका जारी कर दिया गया है। साथ ही साथ में जो छात्र एम फॉर्म के हैं उनका भी फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। तो ऐसे छात्र अपने वन यानी कि ERP पोर्टल पर जाकर यहाँ पर रिजल्ट को चेकआउट कर सकते हैं, इस वेबसाइट को भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर ERP पोर्टल आप यहाँ पे गूगल पे लिखेंगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक है, आपको पता ही होगा। और यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर जानकारी दी गई है कि उक्त के क्रम में सूच्य है कि सत्र 2023-24 के नव प्रवेशित ऐसे छात्र छात्राएं जिनकी नामांकन प्रक्रिया पूर्ण नहीं हो सकी है उनका परीक्षा नामांकन प्रक्रिया पूर्ण होने के उपरांत स्वतः ही घोषित हो जाएगा। तो जो भी छात्रों का नामांकन प्रक्रिया अभी तक पूर्ण नहीं हो सका है तो उनका वो पूर्ण होने के बाद में रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। तो आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं, थोड़ा सा वेट कर लेना है, ठीक है साथियों। चलिए यही पूरी अपडेट थी इस वीडियो में। बाकी अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।